ॐ नमो नारायणाय।
तो भगवान कहते हैं आपको इस कर्म बंधन से छूटना है। यस, हाँ जी, नाइन्थ श्लोक। यज्ञार्थात् कर्मणोऽन्यत्र लोकोऽयं कर्म बंधनः तदर्थं कर्म कौन्तेय मुक्तसंग समाचर। टुगेदर। यज्ञार्थात् भगवान कह रहे हैं अर्जुन, कौन बंधन में रहता है और कौन मुक्त रहता है, मुक्ति का मार्ग क्या है, बंधन का कारण क्या है। तो कहते हैं यज्ञार्थात् कर्मणः, यज्ञ के लिए निमित्त से कर्म अगर हम करते हैं, यज्ञ के लिए अगर हम कर्म करते हैं तो हमारा कर्म कैसा है, मुक्ति का मार्ग। और अगर यज्ञ के अलावा अगर हम कर्म करते हैं, अन्यत्र अयम लोक कर्म बंधनः, तो यज्ञ भाव से हटकर अगर हम कर्म करते हैं तो वही कर्म हमारे बंधन का कारण बनता है। मुख, हे कौन्तेय, मुक्त संग तदर्थम कर्म समाचर। तो भगवान ने कहा है कर्म योग यही मुक्ति का साधन है। और पहले बोल दिया कर्म योग कौन सा है, असक्त कर्मेंद्रिय योगम कर्म कुरु। तो पूरी तरह से अनासक्त भाव से कर्म करना ये कर्म योग की सबसे बड़ी विशेषता है। अभी यहां कहने हैं कि यज्ञ कर्म कौन से है और कर्म होता कैसे है। अभी आप पर हम ध्यान देंगे। पहली बात है कि हमको कर्म करने के लिए दो चीजें हैं, कर्मेंद्रिय और ज्ञानेंद्रिय। ये दोनों से कर्म होते रहते हैं। ज्ञानेंद्रिय प्लस विषय यानी ऑब्जेक्ट इज इक्वल टू भोग।
देखो ये इक्वेशन कैसा आ गया है। ज्ञानेंद्रिय के साथ में जब विषय पूरी तरह से मिल जाते हैं तो भोग वृत्ति बढ़ते रहती है। अभी कर्मेंद्रिय के साथ जब ऑब्जेक्ट्स रहते हैं बट ज्ञानेंद्रिय उसके साथ अगर नहीं जुड़ा तो वो सिर्फ कर्म रहता है। सोच के देखो, जैसे अगर कोई एक कर्म कर रहा है, एक व्यक्ति डॉक्टर है, उसके हाथ में इंजेक्शन है और उसने इंजेक्शन दिया, उसने कुछ भोगा? हाँ या ना? नहीं। कर्मेंद्रिय हाथ, ऑब्जेक्ट इंजेक्शन, उसने उसको लगाया, उसको कोई उसका भोग का ऐसा कोई अनुभव नहीं हुआ। अभी आप देखो हमारी जिह्वा और भोजन। स्वामी जी आपने हमको याद कर दिया, शाम का समय है, डिनर की तैयारी। <laughs> अभी देखो एक बात अगर हमने कर ली तो क्या हो गया, ज्ञानेंद्रिय, कर्मेंद्रिय और क्या हो गया, फिर आ गया विषय। तो ये तीनों चारों जब मिल जाते हैं तो भोग वृत्ति बढ़ती रहती है। तो हमको क्या करना है, हमको इस पूरे जो कॉम्बो है यानी कॉम्बिनेशन में है, इसमें अनासक्त भाव को लाना है। और अगर हमारे कर्म में अनासक्त भाव आ गया, कर्तव्य दृष्टि आ गई, तो उसमें से भोग वृत्ति चली जाएगी। जैसे फूड है, आप है, और अभी आपका भाव क्या है, ओम ब्रह्मार्पणम ब्रह्म हविः ब्रह्माग्नौ ब्रह्मणाहुतम ब्रह्मैव तेन गंतव्यम ब्रह्म कर्म समाधिना। अभी आपकी वृत्ति बदल गई या नहीं? हाँ जी बोलिए। भाव बदल गया, वृत्ति बदल गई। तो ऐसा जिसका कर्म होगा उसका कर्म उसको बंधन में नहीं डालेगा, अन्यथा तो हर कर्म बंधन में डालने की ही चीज है। अभी यज्ञ, दो चीज होती है यज्ञ में।
यज्ञ की प्रधानता होती है त्याग से, यज्ञ की प्रधानता होती है त्याग से। दूसरा है नियम से। त्याग और नियम ये दोनों चीज साथ में होनी चाहिए। यज्ञ दो तरह के होते हैं, एक है अव्यक्त प्रेरित और एक है स्वयं प्रेरित। ध्यान देना, अव्यक्त प्रेरित यानी अव्यक्त प्रेरित करता है, यानी उनको कंपेल करता है कर्म करने के लिए। जैसे गंगा जी का अविरल प्रवाह अव्यक्त प्रेरित है, हाँ या ना? आप और मैं कुछ कर रहे हैं उसके लिए? नहीं। वायु बह रहा है, कैसा है? अव्यक्त प्रेरित है, हाँ या ना? कोई बहुत बड़ी चीज है। तो हमको ऑक्सीजन मिल रहा है किसकी वजह से? अव्यक्त प्रेरित है। ये ध्यान में रखना बहुत जरूरी चीज है। अभी स्वयं प्रेरित क्या है? स्वयं प्रेरित, हमारी शांति किसी दूसरे से प्रेरित है? बोलो जी। Peace of your mind is because of anyone else? If it is because of anyone else, then it can go any moment from you. तो ये क्या है? स्वयं प्रेरित जब होती है तभी वो टिकती है। अगर जब वो स्वयं प्रेरित नहीं है तो वो कभी हमारे पास नहीं रहेगी। तो अभी इसमें बहुत सुंदर सुंदर बातें बोली गई है, इसको ध्यान देना। कहते हैं कि हर कर्म में अगर त्याग नहीं है तो वो कर्म अनासक्त कर्म नहीं हो सकता है। बोले क्यों? अगर मैं स्वार्थ भाव से कर्म कर रहा हूं तो उस स्वार्थ के लिए मैं क्या सोचता हूं, मेरा ही सुख परम श्रेष्ठ है और उसके लिए मुझे कुछ भी करना पड़े वो परम श्रेष्ठ है, बट दूसरों के सुख के लिए मैं नहीं त्याग कर सकता हूं। तो ये क्या हो गया? अभी ये स्वार्थ भावना हो गई हमारे कर्म में। अभी बोलते भगवान कि स्वार्थ भावना को निकालो तो ये कर्म फिर त्याग भाव से होता है, निस्वार्थ भाव से होता है, तो फिर वो शुद्ध हो जाता है, फिर वो कर्म योग हो जाता है। अभी एक सुंदर कथा है। वो कहते हैं कि एक बार ऐसे हुआ कि महाभारत का युद्ध चल रहा था और युद्ध में बहुत विकट परिस्थिति आ गई।
और उनको ऐसे करना था कि ये कर्ण को एड़ केड़ प्रकारेण वीक बनाना है, कमजोर बनाना है। तो इंद्र जो अर्जुन के पिता है, तो उन्होंने बोला कि चलो मुझे भी कुछ करना पड़ेगा। तो इंद्र गए भेष बदल करके कर्ण के पास और कर्ण को बोला मुझे आपके कवच कुंडल की भिक्षा दो। कर्ण महादानी, उसने अपने कवच कुंडल निकाल करके दे दिए। उन्होंने कवच कुंडल लिए और पीछे मुड़ के चल दिए। उनके पैर जमीन में धंस गए। आकाशवाणी हुई, बोले तुम सिर्फ लेकर के दिए बगैर जा नहीं सकते हो, और अगर ऐसा करोगे तुम फंस जाओगे। तभी इंद्र ने अपना सबसे अमोघ वज्र उसको दे दिया। उसके पैर खुल गए। तो उसने कंडीशन डाली कर्ण को कि तुम इससे किसी एक को मार सकते हो और जिसको भी यह वज्र मारोगे वो नहीं बचेगा। देखो अभी कर्ण के पास इतनी शक्ति आ गई कि वो एक को मार सकता था, किसी को भी चुन सकता था। भगवान को पता चल गया, कृष्ण भगवान को। भगवान ने घटोत्कच को लाया और घटोत्कच ने इतना उत्पात मचाया सारे के सारे पूरे रणांगण में कि दुर्योधन ने विनती की कर्ण को कि कर्ण तुम्हारे पास जो वज्र है पहले इसको मारो। कर्ण नहीं पूरी तरह से तैयार नहीं था, बोले यह वज्र मैंने अर्जुन के लिए रखा था। उसने उसको कंपल्सन, कंपल्शन किया, नहीं तुमको इसको ही मारना है। उसने उसको यूज कर दिया। तो पॉइंट यह है कि कुछ दिए बगैर लेते जब है तब कर्म बंधन बन जाता है। इसको ध्यान में रखना है हम सबने। जब भी आप किसी के पास से भी कुछ भी लोगे तब आपको उसको देना है, जो भी आपसे बन पड़ता है उसको। अगर उसको नहीं दिया तो किसी और को दो, बट देना बहुत जरूरी है। तो भगवान ने ये बहुत सुंदर भाषा, बहुत सुंदर ऐसी बात यहां कही है। कहते हैं कि हम कितने साल से ले रहे हैं इस सृष्टि से, जन्म से हम ले रहे हैं। तो अभी देखो, जितना हम लेते हैं तो हम ऋणी बनते रहते हैं। तो बोलते हैं हमारे पास कितने ऋण हो गए? देव ऋण, ऋषि ऋण, पितृ ऋण, भूत ऋण, समाज ऋण, इतने पाँच हम पर ऋण हो गए। देव ऋण यानी सारे जो देवता है, पंच महाभूत, उनका हम पर बहुत ऋण है। ऋषि ऋण बचपन से लेके आज तक कितने गुरुओं ने हमको सिखाया, बोलिए, तो हम उनके सबके ऋण में आ गए कि नहीं? हाँ जी। पितृ ऋण, मातृ ऋण साथ में है, और पितृ ऋण यानी हमारे फोर फादर्स भी उसमें आ गए, तो उनका भी ऋण आ गया कि नहीं? आ गया। भूत ऋण यानी हमारे आसपास जो पशु पक्षी है, ये सारे जो लोग हैं जिन्होंने यहाँ आकर के इस सृष्टि को सुंदर बनाया है, उनका भी हम पर बहुत ऋण है। और ये समाज जहाँ हम रहते हैं और ये समाज से हमको जो कितना कुछ मिलता है उसका भी ऋण मिल गया। अभी इस सारों, सारे के सारे ऋण को हमको क्या करना है? We have to pay it back, and that's how मुक्त संग समाचर। तो जो व्यक्ति जीवन में पूरी तरह से ये जानकर कर्म करता है कि मुझे सिर्फ लेना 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 नहीं है, मुझे देने के बाद जो मिलता है उससे मेरा जीवन चलना चाहिए। देखो, तो पहले दो, फिर जो मिलता है उससे उदर निर्वाह करो तो आप बंधन में नहीं आओगे। अभी देखो, चोर देता कुछ नहीं, ले जाता है, तो बंधन हो गया। हाँ या ना? कोई बहुत बड़ी चीज है। आप अपना एक महीने तक काम करते हो, जहाँ भी अगर आप नौकरी करते हो, उसके बाद में आपको सैलरी मिलती है, तो आपने पहले दिया फिर आपको मिला। यस और नो? देखो, बिजनेस में पहले आपने इन्वेस्ट किया फिर आपको मिला। तो कहीं भी आप इस प्रिंसिपल को लगा के देखो, तभी आपको वो मिलने वाला है जो कि एक संपूर्ण मुक्ति का मार्ग है। तो भगवान यहाँ कह रहे हैं ये मेरे सृष्टि का तत्व है कि पहले आप दो और फिर आप लो, तब जाकर के आपका जो कर्म है वो मुक्ति का मार्ग बनेगा। और अगर हमने ऐसे कर्म से हमारा जीवन किया तो मुक्त संग समाचर, हमको कोई बाँध नहीं सकता है। हमेशा हम पूरी तरह से बंधन मुक्त ही रहेंगे। आगे चलते हैं, दसवां श्लोक है। भगवान कह रहे हैं मैं आपको सृष्टि का तत्व समझा रहा हूं। यह बहुत ही सुंदर श्लोक है। सह यज्ञ प्रजा सृष्ट्वा पुरोवाच प्रजापतिः अनेन प्रसविष्यध्वम् एष वोस्त्विष्ट कामधुक्। टुगेदर। भगवान कह रहे हैं प्रजापति पुरा सह यज्ञ प्रजा सृष्ट्वा, प्रजापति ब्रह्मा जी पुरा सह यज्ञ कल्प when it was to start, how did it start, ये कैसे शुरू हुआ? सह यज्ञाः, यज्ञ सहित ही इस पूरे के पूरे सृष्टि की उत्पत्ति हुई है। प्रजाः पूरे सृष्टि की उत्पत्ति, सृष्टवा ऐसे उन्होंने ये सृष्टि को रचा है। यानी यज्ञ सहित ही ये पूरे सृष्टि की रचना हुई है। कहते हैं अभी अनेन इस यज्ञ के द्वारा प्रसविष्वध्वम, आप वृद्धि को प्राप्त हो सकते हो, आप अपनी उन्नति कर सकते हो। एष वह, दोज पीपल, जो लोग इस प्रिंसिपल को समझते हैं कि हर एक चीज में आपको यज्ञ स्पिरिट यानी यज्ञ कर्म से करना है, ऐसा अगर हम सब लोग करते हैं, इष्ट कामधुक अस्तु, वो आपकी इच्छा पूर्ति के लिए पूर्णतः सहज और अच्छा है। अभी आप देखना, ये कहते हैं कि जो भी कर्म करो उस कर्म में यज्ञ भाव होना बहुत जरूरी है। और यज्ञ क्या है? त्याग इति यज्ञ, त्याग ही सबसे बड़ा यज्ञ है। तो अभी आप ध्यान देना, ईशावास्य उपनिषद में कहा है, ये बहुत सुंदर बात कही है। ईशावास्य इदगं सर्वं यत्किंचित् जगत्यां जगत तेन त्यक्तेन भुञ्जीथाः मा गृधः कस्य स्विद्धनम्।
अभी ध्यान देना, यहाँ कहते हैं भगवान ने पूरे के पूरे सृष्टि को एनवेलप करके रखा है। अभी दूसरी बात उन्होंने कही, तेन त्यक्तेन भुंजीथा, कि आप उसका आस्वाद कैसे ले सकते हो? त्याग से ही आप उसका आस्वाद ले सकते हो, त्याग से ही आप खुश रह सकते हो। ये बात कही है। अभी मैं आपको इसको प्रूव करके दिखाता हूँ कि त्याग के बिना सुख हो ही नहीं सकता है। This is the point. Now the first example is here alone. इतने बड़े सुंदर हॉल में हम बैठे हैं, सब कुछ बढ़िया है, एसी है, all comforts are there. Now think, आज जो हम सुख पा रहे हैं इसके लिए कितने लोगों ने त्याग किया है? बोलो जी, यस और नो? जो हमको भारत में स्वतंत्रता मिली और आज हम स्वतंत्र भारत के स्वतंत्र नागरिक हैं, and that's why we are so absolutely enjoying the freedom. It is because of the sacrifice of n number of people. Okay, now just imagine, जहाँ भी सुख आप भोग रहे हो इसके पीछे आपको समझना चाहिए किसी का बहुत बड़ा त्याग है, अन्यथा सुख आ नहीं सकता है। जैसे अगर माता-पिता बहुत कष्ट करके अगर अपने बच्चों को अच्छे से पढ़ाते हैं तो बच्चों को यह समझना चाहिए कि आज अगर मैं ये स्थिति में हूँ तो इसके पीछे मेरे माता-पिता का बहुत बड़ा त्याग है। यस और नो? इसको ध्यान में आना बहुत बड़ी चीज है। इसका मतलब no happiness you can experience without the sacrifice. Think about it. The best and the best which we are experiencing, that our own life, अभी विचार करना, अभी जिस माता ने हमको जन्म दिया और ये जन्म देकर के जो we are experiencing such a great world around us, उसके लिए उस माता ने कितना त्याग किया। बोलो जी, देखो अभी आप और हमको पता चलेगा कि भगवान हम सब के लिए कितना त्याग कर रहे होंगे ताकि हम सब लोग हमेशा हमेशा ये पूरी सुंदर सृष्टि को प्यार से देख सके और इस प्यार से इस सृष्टि को अनुभव कर सके। तो ध्यान में आ गया, can there be a happiness without the sacrifice? बोलो जी, it is not possible. So Bhagavan says sacrifice is a substratum of happiness. इसको ध्यान में रखना। तो बोले सबसे बड़ा सुख जो है वो कौन सा है? तो बोलते परमात्मा का अनुभव करना सबसे बड़ा सुख है। अपने आप के स्वस्वरूप का अनुभव करना वो सबसे बड़ा सुख है। तो उसके लिए त्याग क्या करना पड़ेगा? अहंकार का त्याग करना पड़ेगा। जब तक अहंकार का त्याग नहीं होगा तब तक परम सुख की प्राप्ति भी नहीं होगी। तो दोनों हमने देख लिया कि इस जीवन में व्यवहारिक स्तर पर जो सुख होता है वो भी त्याग के सिवा नहीं मिल सकता है, और ये परमात्मा तत्व का जो सुख है वो भी बिना त्याग के नहीं मिल सकता है। तो भगवान बोलते हैं इस प्रिंसिपल को याद करके जो जीवन जीता है उसकी सारी इच्छाएँ ये प्रिंसिपल के जरिए अपने आप पूरी होती रहती है। आगे चलते हैं। देवान भावयतानेन ते देवा भावयन्तु वः परस्परं भावयन्तः श्रेयः परमवाप्स्यथ। टुगेदर। बहुत बढ़िया बढ़िया श्लोक भगवान ने हम सबको दिए हैं और इस पूरे सृष्टि का उन्होंने सत्य हमको समझाया है इस पूरे चैप्टर में। भगवान कहते हैं अनेन देवान भावयतः, इस यज्ञ के द्वारा सारे देवताओं को पहले आप उन्नत करो, यानी you propitiate all the devatas, the great principle behind the universe, you have to propitiate first. यानी आप उनको बहुत ज्यादा पहले दो, फिर क्या होगा? ते देवाः वह भावयन्तहु, फिर आपको भर भर के वो सब देवता देंगे। हाँ हाँ, फिर कहते हैं एवं परस्परम भावयन्तः, जब आप एक दूसरे को पूरी तरह से देते रहोगे, परम श्रेय अवाप्स्यथः, आप परम कल्याण को प्राप्त कर जाओगे, आप परम कल्याण को प्राप्त कर जाओगे। अभी ये जो देवता है इसको समझना बहुत बड़ी चीज है। हमको लगता है ये देवता क्या चीज है, हम कौन से देवता को भजने वाले हैं। अभी ध्यान देना, there is called as vyashti and there is called as samashti. Vyashti means individual capacity and samashti means the big, very great capacity on a very bigger scale. तो एक है हमारी इंडिविजुअल कैपेसिटी और एक है बहुत बड़ी जो यूनिवर्सल कैपेसिटी। हाँ जी, ये दो चीजें हमको समझनी बहुत जरूरी है। उसके लिए मैं एक सुन-, एक सिंपल उदाहरण देता हूं। ये जो इलेक्ट्रिसिटी यहां आ रही है, ये हमारे आश्रम की इलेक्ट्रिसिटी है, ठीक है। अभी ये आश्रम की इलेक्ट्रिसिटी हमारी हो गई, इंडिविजुअल हो गई। अभी इसका कनेक्शन कहीं तो होना चाहिए ना समष्टि के साथ, बड़े स्तर पर, तो वहीं से ये आ रही है। अभी आप हमेशा अपने बिल सही तरीके से पे करो, आपकी इलेक्ट्रिसिटी कंटिन्यूअस रहेगी कि कट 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 होगी। हाजी बोलिए जी। <laughs> कंटिन्यूअस। तो क्या हो रहा है कि बिल अगर हम पे करते हैं तो हमारी अनइंटरप्टेड इलेक्ट्रिसिटी आ रही है। इसका मतलब अभी ध्यान देना कि जो ये शरीर को प्रिंसिपल मेंटेन कर रहे हैं, उनको अगर आप नियम से सही खाद्य दोगे तो वापस में आपको अनइंटरप्टेड हैप्पीनेस मिलेगा।
सिंपल है। आप कचरा खाद्य डालो, junk food, constipation Swami ji, oh my God, क्या हुआ, दो घंटे बैठा था, ये रामकृष्ण। <laughs> देखो क्या हो गया, आपने खराब चीज दी, आपको बहुत कष्ट मिला। सिंपल है या नहीं? अभी आपने बहुत अच्छी अच्छी चीजें इस शरीर को दी जो बहुत अच्छी अच्छी न्यूट्रिटिव है, आपका शरीर एकदम इंथुजियास्टिक और फिट रह करके आपको क्या करेगा, आनंद देगा। दूसरी चीज है, आप खाओ और सोते रहो, आप खाओ भी और मेहनत भी करो, आपका शरीर चुस्त रहेगा कि नहीं? अभी देखो, तो हर चीज की ये बात है। भगवान कहते हैं यहां कि जो प्रिंसिपल आपके इस शरीर को पूरी तरह से संभाल रहे हैं, उस प्रिंसिपल को आप अच्छा फीडबैक दो तो उससे आपको बहुत ज्यादा एनर्जी मिलेगी, बहुत ज्यादा हैप्पीनेस मिलेगा। अभी आप ध्यान में रखना, सिंपल बात है ये सब तरफ। हमारे घर में अगर हमने सबको प्यार दिया तो बदले में हमको क्या मिलता है जी? प्यार मिलता है। हमने सबको डैश डैश दिया तो हमको क्या मिलता है जी? <laughs> देखो, यानी जिसको डैश डैश मिलता है उन्होंने समझना जरूरी है कि मैंने डैश डैश दिया है। सिंपल रूल भैया, सिंपल रूल, जो आप दोगे वही आपको मिलने वाला है। आप कोई चीज बाहर बाहर जहां जाके देखने की जरूरत नहीं है, जैसा जैसा द बेस्ट। अभी ध्यान देना, मैंने आपको कहा था कि if you want the best you have to give the best. इसको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। अभी ध्यान देना, हम बोलते हैं I want the best friend. Now ask the first question, are you a best friend first? Swamiji, come again. Are you a great friendly person? No, no, I am a close person. I don't get along with much many people. That's why I want a good friend who can listen everything to me. Oh my dear, don't be in such an illusion. You will never get such person at all in life.
यस और नो? देखो सिंपल है कि हमको अगर बेस्ट चाहिए तो हमको बेस्ट बनना पड़ेगा, इसको ध्यान में रखना है। और अगर हम बेस्ट चाहते हैं लेकिन बेस्ट देते नहीं हैं, भगवान बोलते हैं आप कौन है पता है? नहीं जी, मैं बताता हूं। इष्टान भोगान हि वो देवाः दास्यन्ते यज्ञभाविताः तैर्दत्तान् प्रदयायैभ्यः यो भुङ्क्तेस्तेन एव सः। टुगेदर। इष्टान भोगान हि वो देवाः भगवान कहते हैं जो बेस्ट चाहता है बट बेस्ट देता नहीं, वो एक नंबर का चोर है। This is what Bhagavan is telling. Now I am explaining you. यज्ञ भाविताः देवाः, those all principles, ये सारे देवता लोग, अगर हम उनको यज्ञ भाव से अगर पूरी तरह से उन्नत करते हैं, वह इष्टान भोगान ही दास्यन्ते, वो सारे के सारे हमको निश्चित इच्छा को पूर्ति करने वाले फिर ऐसे आशीर्वाद देंगे। तैर्दत्तान, जब उन्होंने हमको दिया ये आशीर्वाद, यह एभ्यः, जो पुरुष अप्रदायः, बिना किसी को दिए हुए, शेयर किए हुए, भुंक्ते, जो खुद ही सिर्फ ग्रहण करता है, सस्तेन एव, तो वो सबसे बड़ा चोर है। स्तेन यानी चोर। अभी आप ध्यान देना कि हमने दिया और हमको मिला, तो मिलने के बाद हमने उसको मिल बांट कर खाना है। यह है कर्म योग का प्रिंसिपल, न कि सिर्फ अकेले ही पूरा खा लेना है। तो जो अकेले ही खाता है, भगवान कहते वो चोर है, और जो मिल बांट के खाता है, भगवान कहते हैं वो कर्म योगी है।
तो इसमें ध्यान देना अभी कि जब प्रेम है तो कभी आपके मन में सिर्फ अपना सुख आएगा कि आपके मन में सबका सुख आएगा। अभी देखो पॉइंट कितना सुंदर है। और जब सिर्फ आपके मन में स्वार्थ है तो अपना सुख आएगा कि बाकी लोगों का, तो सिर्फ अपना सुख। तो भगवान कहते हैं जब आपको मिलता है तो लेना भी निस्वार्थ भाव से है और निस्वार्थ भाव से ही उसको शेयर भी करना है, निस्वार्थ भाव से उसको शेयर करना है। अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आ रही है कि समझो आपके घर में दस व्यक्ति है और उस दस व्यक्ति में दो बहुत अच्छे हैं जो बहुत अच्छा कमाते हैं, बट बाकी अन्य लोग उनकी कैपेसिटी उतनी अच्छी नहीं है। तो आपने कमाया हुआ आप ही भोगेंगे कि आप उनको भी शेयर करेंगे। बोलो जी। देखो इसको इंपॉर्टेंट बात है। अभी आप क्यों शेयर कर रहे हैं? क्योंकि अगर वो खुश नहीं रहेंगे तो मैं भी नहीं खुश रह सकता, हाँ या ना? तो यानी हमारे आजू बाजू जो है अगर वो खुश है तभी मैं खुश रह सकता हूँ। इसका मतलब let us first make people happy, automatically we all will be happy. That's the point. तो भगवान कहते हैं जो सिर्फ खुश, खुद को सुखी करना चाहता है वो एक नंबर का चोर है, लेकिन जो सबको सुखी करके सुखी रहता है वो सर्वश्रेष्ठ है। तो आप और हमने देखना है कि हमने चोर बनना है कि हमने सर्वश्रेष्ठ बनना है। आगे का श्लोक, यज्ञशिष्टाशिनः सन्तः मुच्यन्ते सर्वकिल्बिषैः भुञ्जते ते त्वघं पापाः ये पचन्त्यात्मकारणात्। टुगेदर।
भगवान कहते हैं यहां कि कौन पापी बनता है और वो पापी कैसे बनता है। भगवान बड़े कठिन कठिन सब्जेक्ट हैंडल कर रहे हैं Swamiji. नहीं, ये बहुत अच्छे सब्जेक्ट है ताकि हम पापी ना बने। तो भगवान कहते हैं यज्ञ शिष्टाशिन संतः, जो आपको मिला उस अन्न से, यानी जो भी आपको मिला है, सर्वकिल्बिषैः, जो भी आपको मिला है उसमें से अगर आप लोगों को देकर के फिर अपने आप को उस चीज का इस्तेमाल करते हो, उपयोग करते हो, तो आप पाप से बचते हो। लेकिन यज्ञशिष्टा संतः सर्वकिल्बिषैः, ये अगर होना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? आपको that you have to share with everyone around you, तो आपको उसको सबको देना पड़ेगा। और अगर हमने उसको दिया नहीं तो हम क्या होंगे? बोले फिर पापा, ये पापाहा, ये जो पापी लोग हैं, आत्मकारणात, जो खुद के ही लिए उस चीज का सिर्फ उपयोग करते हैं, पचंती ते तु अघम भुंजते। बोले ये सारे के सारे लोग जो कभी भी मिला हुआ चीज लोगों को मिल बांट कर नहीं लेते हैं या खाते नहीं है, तो वो एक्चुअल पाप को ही खाते हैं। ओहो, बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट यहां बोला गया है। तो यानी अगर स्वार्थ भाव से कर्म करके, स्वार्थ भाव से अगर हम हर चीज को हमारे पास रखते हैं, तो हम अपने जीवन में पाप को बढ़ा रहे हैं। लेकिन निस्वार्थ भाव से अगर कर्म करते हैं और निस्वार्थ भाव से अगर मिल बांट कर हम खाते हैं, तो हम सारे के सारे पापों को पूरी तरह से मिटा सकते हैं। तो बोलते हैं सर्व किल्बिषयी मुंचते, बोले ऐसे श्रेष्ठ व्यक्ति का सारे के सारे पाप का जो बोझ है वो पूरा के पूरा नष्ट हो जाता है। किसके? जो शेयर करके यज्ञ भाव से मिलजुल करके खाता पीता और रहता है। अभी भगवान कहने वाले हैं अगले श्लोक में कि ये सृष्टि में ये जीवन कैसे आया और ये जीवन किस चीज से चल रहा है, लेकिन ये हम आज नहीं कल देखने वाले हैं।
ॐ नमो नारायणाय।